Hello friends, good morning.
आज नाश्ते में है फाफड़ा, जलेबी, मरचा, संभार, चटनी। मौज आ गई है, मौज।
चेतन और प्रांसी की मौजे मौज એમ કહે છે।
प्रांसी तो उठ के तुरंत स्टार्ट हो गई है। हाँ प्रांसी?
नहीं, मैं नहीं उठी थी, मैंने उठाया।
नहीं अच्छा, मानवीर ने उठाया, तू नहीं उठी थी? यहाँ पर मानवीर को देखिए, सेल्फी स्टिक लेनी थी, कब से मिल गई है। मानवीर नाश्तो नहीं करवो?
हाँ, उरो मेमोरी फुल થઈ ગઈ।
चलो चलो तो जल्दी। ये मामा।
Good morning.
जो जन्म।
तो चलिए, मैंने नहा तो लिया है लेकिन बाल नहीं बनाए, तो नाश्ता कर लेते हैं।
हमने तो बाल भी नहीं बनाए और नहाया भी नहीं है।
Bye Pransi. सो गाइस, अभी बज रहे हैं सुबह के ग्यारह और हम लोग निकल चुके हैं घर जाने के लिए। घर जाने का मुझे तो बिल्कुल भी मन नहीं कर रहा था, पर घर तो जाना ही पड़ता है। ये बहुत ज़्यादा खुश होंगे। <laughs> ये अपनी मम्मी पापा के पास जा रहे हैं ना, है ना?
हम्म।
सो फ्रेंड्स, हम पहुंच चुके हैं घर पर और अभी बज गए हैं शाम के चार। हम लोग दोपहर में एक बजे ही पहुंच आए थे और आकर हमने खाना खाया और रेस्ट किया और अभी बज रहे हैं चार, तो बन रही है मेरी चाय। हमारे घर में ना सबको चाय बहुत ज़्यादा चाहिए। और ये देखिए, ये है ना मकई का आटा है, मक्के की रोटी बोलते हैं ना, मकई का आटा है, वो मुझे जूली ने दिया है और उसने ये वाला पपीता भी दिया है। दो पपीते हैं, बहुत बड़े बड़े हैं और बहुत ही अच्छे हैं, उसके खेत के हैं। और अब मैं चाय रेडी करके सबको देने जा रही हूँ। फ्रेंड्स, अभी बज गए हैं साढ़े पाँच और मेरा काम करने का कोई मूड नहीं आ रहा है, पर मुझे लग रहा है कि मैं एक वीडियो छोटा सा बनाऊं अभी। और मैं अभी एक वीडियो बनाऊंगी मेरी मम्मी के चैनल के लिए, ऑल टाइम न्यू उसका नाम है। और कभी-कभी मैं मेरी मम्मी के लिए वीडियो बनाकर देती हूँ, तो आपको अच्छा लगे तो आप उस चैनल को भी देख सकते हैं। और आज संडे है तो ये देखिए संडे का मज़ा ये ले रहे हैं अच्छे से।
और आने के बाद है ना ये वीडियो एडिट कर रहे थे और मैं अकेली सो रही थी। और ये अब सो रहे हैं तो मुझे थोड़ा लग रहा है कि इसे सोने ना दूँ। तो चलिए मैंने परेशान नहीं कर रही हूँ और एक छोटा सा वीडियो बनाती हूँ। बनाने के बाद आपसे भी शेयर करूँगी कैसे बनाया है और मेरी मम्मी के चैनल पर भी उसे शेयर करूँगी। सो फ्रेंड्स मेरे पास इस तरीके का एक fabric था, मैंने इसे लिया था, आपको पता होगा। सो, अब इसमें से कुछ बचे हुए टुकड़े हैं, ये देखिए। लेकिन ये वाला जो fabric है ना, ये मेरा फेवरेट था, मुझे ये बहुत पसंद आया था। तो कुछ कुछ बचे हुए टुकड़े हैं मतलब, और कुछ का अभी है थोड़ा सा fabric, पर लेकिन जो बचे हुए टुकड़े हैं ना, उसका यूज़ करके मैं एक अच्छा सा डीआईवाई बना रही हूँ, जो आपको भी बहुत पसंद आएगा। बहुत ज़्यादा आसान है इसे बनाना और इजी भी है और बचे हुए कपड़े से आप बना सकते हैं। तो ये मेरे पास जो भी बचा हुआ fabric था वो मैंने ले लिया है और इस तरीके की स्ट्रिप इसमें से कट कर ली है। इस स्ट्रिप का मेज़रमेंट हो रहा है 18.5 बाय 3 इंच और इसी तरीके की और fabric जो बचे हुए थे उसमें से मैंने इसी मेज़रमेंट की स्ट्रिप कट कर ली है। टोटल फोर स्ट्रिप कट की है मैंने। अब इन सभी को हमें एक दूसरे के साथ सिलाई करके जॉइंट कर लेना है। तो ये मैंने सभी स्ट्रिप को जॉइंट कर लिया है और साइड से जो भी एक्स्ट्रा है उसे हम कट कर देंगे। अब मैंने एक इस तरीके की शॉपिंग बैग ली है और इसके ऊपर इसे मैं रखूँगी और इसे मैं कट कर लूँगी। तो ये दो हिस्से मुझे मिल गए हैं। अब यहाँ पर जो थोड़ा सा fabric नहीं है वहाँ पर मैं थोड़ा सा fabric कट करके अटैच कर दूँगी। उसके बाद इसके ऊपर हमें जो रेडी fabric है हमारा वो रखना है और सिलाई करके अटैच कर लेंगे। अब जो सेकंड हिस्सा है वो लेंगे और वो हमें दोनों साइड से वन वन इंच कम चाहिए, तो जो कम हिस्सा था उसे मैं कट करके निकाल दूंगी। अब हमें इसी के साइज़ की जिप लेनी है और जो बाकी का हिस्सा था नॉन वोवन की बैग का, उसके ऊपर जिप को हम अटैच करेंगे। एक साइड पर अटैच करने के बाद हम यहाँ पर इसे फोल्ड करके ऊपर प्रेस स्टिच भी कर लेंगे। सेम इसी तरीके से हमें सेकंड साइड पर भी जिप को अटैच कर लेना है। तो ये देखिए दोनों साइड जिप अटैच हो गई। अब जो हमारा मेन हिस्सा था उसके ऊपर हम इसे सीधा रखेंगे और यहाँ पर इन दोनों को हम सिलाई करके जॉइंट करेंगे। सेम इसी तरीके से हम सेकंड साइड पर भी सिलाई करके इसे जॉइंट कर लेंगे। अगर एक्स्ट्रा हो रहा है यहाँ पर तो हम इसे कट कर देंगे। अब यहाँ पर भी मैं सीधी सिलाई करके इसे पैक कर दूंगी। सेम इसी तरीके से सेकंड साइड से भी हमें सिलाई कर लेनी है।
तो ये दोनों साइड सिलाई हो गई। अब मैंने एक और जिप ली है और ये जो जिप है इसका मेज़रमेंट टेन इंच हो रहा है तो तीनों जिप हमें टेन इंच की ही लेनी है। अब इस जिप को मैं यहाँ ऊपर उल्टी रख कर यहाँ पर भी सिलाई कर लूँगी और ध्यान रखना है कि नीचे का जो रनर है वो जिप के अंदर ना फंसे, यहाँ सिलाई में ना आए, नहीं तो नीडल टूट सकती है। अब हमें इसे इस तरीके से सेकंड साइड पर टर्न करना है और यहाँ पर भी ऊपर हम प्रेस स्टिच कर लेंगे। और सेम हम सेकंड साइड पर भी जिप को इस तरीके से फोल्ड करके अटैच कर लेंगे। और यहाँ पर हमने रनर ऐड नहीं किया था तो जिप को हमें ओपन कर लेना है और यहाँ पर भी हम जिप को सेकंड साइड पर टर्न करके ऊपर सिलाई कर लेंगे। अब हमें यहाँ पर रनर ऐड कर लेना है। अब हम इसे इस तरीके से फोल्ड करके रखेंगे और नीचे से हम 1.5 इंच पर मार्क करेंगे और इसे दोनों साइड से और सीधी लाइन में ड्रॉ कर लेंगे। सेम इसी तरीके से हमें सेकंड साइड पर भी 1.5 इंच पर दोनों साइड मार्क करना है और इसे हम सीधी लाइन में ड्रॉ कर लेंगे। अब यहाँ पर जो हमने मार्क किया है उसके ऊपर हम सिलाई कर लेंगे। तो ये हमारी सिलाई हो चुकी है। अब हमें रनर लेना है और यहाँ पर हम रनर को ऐड कर लेंगे। तो ये रनर ऐड हो चुका है। अब इसे हम उल्टा कर लेंगे और मैंने एक स्ट्रिप ली है और ये स्ट्रिप 11 बाय 2 इंच की है। इसे हम इस तरीके से फोल्ड करके ऊपर सिलाई कर लेंगे। तो ये इस तरीके से रेडी है। अब इसे हम यहाँ पर नीचे बीच में रखेंगे और सिलाई कर लेंगे। अब यहाँ पर देखिए हमें ये जो नीचे सिलाई की हुई थी उन दोनों का मार्क भी किया हुआ है, तो वहाँ से हमें पकड़ना है और एक प्लेट की तरह बाकी का fabric अंदर की तरफ पुश करते हुए रखना है और यहाँ से हम सीधी सिलाई कर लेंगे। सिलाई करने के बाद साइड में जो भी एक्स्ट्रा है उसे हम सीधा करके वहाँ पर साइड में सेकंड सिलाई भी कर लेंगे। सेम इसी तरीके से हम सेकंड साइड पर भी सिलाई कर लेंगे। अब इसे राइट साइड पर टर्न कर लेना है और अच्छे से इसके कॉर्नर निकाल लेने हैं। तो ये देखिए ये कुछ इस तरीके से दिखेगा। अंदर की तरफ इसमें दो पॉकेट हमने बनाए हैं जिप वाले और एक मेन पॉकेट रहेगा बड़ा सा और बहुत ही ज़्यादा सुंदर और बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल हमारा बचे हुए कपड़ों से ये organiser बनकर रेडी है। आप इसे अपने हिसाब से अलग-अलग तरीकों से यूज़ कर सकते हैं। और अब हमारे प्यारे से पतिदेव जाग गए हैं तो मैं उसके लिए चाय लेने गई थी। तो ये लीजिए चाय।
इनसे पूछेंगे ना कि आप खुद चाय पी लोगे कि लेकर आओगे? तो बोलेंगे अगर लेकर आओ तो अच्छा है। मतलब गुजराती में कहेंगे लई आओ तो सारू। हम्म?
हम्म।
सो फ्रेंड्स ये मेरा वीडियो हो चुका है रेडी। यहाँ पर मैंने हैंडल भी बनाया है छोटा सा और प्लेट लेकर। इसका बॉटम देखिए, बड़ा सा बॉटम है और छोटे छोटे टुकड़ों से बहुत ही प्यारा सा ये हमारा organiser है। मैंने आपको पहले भी दिखाया, वैसे ही अंदर भी मैंने पॉकेट बनाए हैं तो ये टोटल तीन पॉकेट वाला है। तो इजीली आप इस तरीके के organiser में अपनी छोटी छोटी चीज़ों को अलग अलग से ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। सो आई होप आपको ये बचे हुए कपड़े का organiser पसंद आया होगा। और अभी मैं है ना कर रही हूँ, ये मानवीर की पैंट थोड़ी सी लंबी है, सो इसे मैंने यहाँ से कट कर दिया है और यहाँ से मैं इसे फोल्ड कर लूँगी। शाम हो गई है और हम सब निकले हैं थोड़ी सी वॉकिंग करने। फिर अंधेरे में ज़्यादा ठंड लगती है ना तो बाहर नहीं निकल पाते हैं। और थोड़ा सा अगर बाहर घूम के आएंगे तो माइंड फ्रेश हो जाता है और अच्छा लगता है। तो मम्मी, चेतन, मानवीर हम चारों निकले हैं। हम लोग वॉक करके आ गए हैं। अब मैं बना रही हूँ खाना। तो मैं बना रही हूँ दाल ढोकड़ी, क्योंकि दोपहर की दाल बची हुई थी। तो इस दाल में मैं इस रोटी के टुकड़े करके डाल दूँगी। वैसे तो अलग तरीके से बनती है दाल ढोकड़ी, लेकिन अभी मेरी ननद के घर से बुलावा भी आया है, वहाँ बेबी है छोटे, उसकी छठी में भी जाना है, तो लेट हो जाएगा, साढ़े आठ बजे जाना है। तो मैं फटाफट से, जब फटाफट होता है ना तब इस तरीके से नॉर्मल आटा जो गूंथते हैं ना गेहूं का, हम उसी का यूज़ करके इस तरीके से इसमें डाल देते हैं। और पर्सनली है ना मुझे ये बहुत ज़्यादा पसंद है। सो गाइस मैं, मम्मी और मानवीर हो चुके हैं रेडी। हम तीनों जा रहे हैं अभी छोटी बेबी के छठी में। ये देखिए स्मॉल बेबी अभी अभी जागी है, ये पूरा दिन सो रही थी। ये इसकी मम्मी, ये बुआ, बड़ी मम्मी, बड़ी बुआ।
बुआ दादी है।
अब ये पूरी रात जागने वाली है।
सो फ्रेंड्स जस्ट अभी हम पहुँचे हैं घर पर और ये थी छोटी बेबी की जब छः दिन होते हैं ना तब हम लोग छठी बोलते हैं। तो ये छठी थी बबू की। तो सब लोग उसकी मतलब जो बुआ होती है, बड़ी मम्मी होती है दादी जिसको भी मन करता है, पहले तो बुआएँ करती थी लेकिन अब जिसको भी मन करता है वो सभी लोग पेन से इसे बे, बेबी को વધાવવાનું कहे हमारा माँ। सो मतलब इस तरीके से पेन से करते हैं सब। और तो ऐसे होती है हमारी कास्ट में छठी। सो आपको कैसा लगा ज़रूर बताना और अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। हम फिर मिलेंगे ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय भारत।